लो दोस्तों, पेट गुरु फिर से दोस्तों आपके लिए एक धमाकेदार एपिसोड guli guli pet shop से लेकर आया है और बहुत सारे पपीज आपको दिखाने वाले हैं और सेटअप में काफ़ी तब्दीली भी है, वो भी दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट की स्टाइल में उन्नत भाई से मिलते हैं और शुरू करते हैं आज का फंटेस्टिक एपिसोड। और उन्नत भाई का स्टाफ आपको यहाँ पे दिखेगा, उसके बारे में जो है मोमू भी साथ में आज आया है। तो हम जनरली यहाँ पर रात को ही आते हैं, तो आज हम आपको सेटअप दिखाएंगे और बहुत सारी बातें करने वाले हैं उन्नत भाई से। तो उन्नत भाई कैसे हो आप?
बस बढ़िया अज्जू भाई, आप कैसे हो? आपके सब्सक्राइबर को सबको नमस्कार।
मैं एकदम बढ़िया जी।
आपके सब्सक्राइबर के लिए आज मेरे पास एक मस्त ऑफर है।
ठीक है, तो वो हम इंस्टाग्राम पे बताएंगे, ठीक है।
हाँ, Okay okay.
तो उन्नत भाई, क्या अभी चेंजेस है आपके यहाँ पर?
यहाँ पर काफ़ी कुछ चेंज कर दिया। पूरा नीचे ग्रास बिछाया था, अभी मानसून का सीज़न आया है तो मक्खियाँ वक्खियाँ सब आ रही थी, तो साफ सफाई का इश्यू हो, उससे अच्छा पूरा सब कुछ निकाल दिया, सफाई वगैरह रेडी किया सब कुछ।
ठीक है।
अभी ये दोनों बंदे लगे हुए हैं 2-3 दिनों से साफ सफाई में। और ये डॉग वगैरह कुछ नया लाए हैं। और 9909992027 ये एक नंबर है।
ठीक है।
दूसरा नंबर है, एक मिनट रुक जाए मेरे को देखना पड़ेगा। दूसरा नंबर है अपना 99988314441। कुछ दिक्कत लगे तो गूगल कीजिए, आप guli guli pet shop कहीं भी सर्च करोगे तो वहाँ से हमारा नंबर आपको मिल जाएगा। ऑफिशियल अकाउंट से ही कीजिएगा, दूसरे फेक नंबर या कुछ मिले तो मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मैं guli guli pet shop का ये मेरा ऑफिशियल नंबर है जो मैंने आपको बता दिया। स्टाफ में अपना चेंज हो गया है, अभी अच्छे स्टाफ में ये पीयूष आ गया है और ये नारायण भाई है, ये 24 घंटे इधर रहते हैं और डॉग अपने सारे डॉग्स ये दोनों संभालते हैं।
ठीक है, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो अब देखिए इनका एक पर्टिकुलर रूम है, वहाँ पर बहुत सारे पपीज़ होते हैं। तो ये डोबरमैन इन्होंने तो अपने लिए रखा है और लगभग ये फीमेल है 3 महीने की। मोमू इसके साथ बहुत खेल रहा था। तो उन्नत भाई बताएंगे, सारी क्वालिटी के पपीज़ आपको बताएंगे। और मैं तो प्राइस इंसिस्ट करता हूँ, लेकिन उन्नत भाई का इस पर थॉट अलग है और हमें पहले दिक्कतें हुई हैं, उसकी वजह से हम आपको प्राइस नहीं बताएंगे, लेकिन बाकी की बात आपको उन्नत भाई बताएंगे कि क्या दिक्कतें हैं।
प्राइस में कैसा है अज्जू भाई, आप बोल रहे हो प्राइस बताने का, प्राइस बताने में कोई इश्यू नहीं है, बट प्राइस के अंदर जैसे ये मेरा बच्चा है, ठीक है, ये बच्चे का मैंने आज जैसे अप्रोक्स 30,000 या 35,000 रुपीज़ बोला है इसका। 6 महीने बाद, 1 साल बाद बंदा आएगा कि डॉबरमैन मेरे को आपने 25-30 हज़ार में इतने में बोला था, तो मेरे को अभी ऐसा ही बच्चा ला के दो, तो ये उस टाइम पे पॉसिबल नहीं रहता है। हर एक चीज़ की हर एक टाइम पीरियड पे उसकी वैल्यू रहती है, उस हिसाब से प्राइस वेरी करता है। आपको आपके बजट फ्रेंडली चीज़ मिल जाएगी, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, बट सस्ता आप ढूंढोगे तो सस्ते जैसी क्वालिटी आएगी। आप थोड़ा हाई पे करोगे, आपको ऐसा है कि मेरे को पप्पी चाहिए पर अच्छा, क्योंकि पप्पी एक बार 12 साल में एक बार लेने वाली चीज़ है। आप एक बार लोगे 12-15 साल उसको पालोगे। तो मेरे हिसाब से अच्छी चीज़, अच्छी क्वालिटी वाली चीज़ आप लोगे, भले कॉस्ट में थोड़ा अप डाउन होगा, 25,000, 35,000, 40,000 तक अच्छा डॉग मिलता है। तो उस रेंज में अगर आप जाओगे तो आपको अच्छा गुड क्वालिटी डॉग मिलेगा। और जब भी आप डॉग परचेस करने आओ उसके पहले रिसर्च, मैं कंसल्टिंग करूँगा आपकी, आपको लेना है डॉग तो आप मेरे पास आना, मैं आपकी कंसल्टिंग करूँगा, उसके बाद मैं आपको डॉग प्रीफर करूँगा। बट लेने से पहले जो सोचना है वो सोचना, लेने के बाद कभी नहीं सोचना। लोग जल्दबाजी में, पैसा है 20-25 हज़ार रुपये लो उन्नत भाई, हाँ हाँ मैं सब कुछ समझ लिया, सब कुछ हम लोग कर लेंगे, डॉग ले लिया। फिर मम्मी ने मना किया, साफ घर में जो ये लोग प्यार से जो साफ़ सुफी करनी होती है, वो जो बंदा ले जा रहा है वो तो नहीं करेगा, उसके घर की लेडीज़ करेगी। अभी उसकी लेडीज़ को प्रॉब्लम है तो फिर लेडीज़ इधर बोलेगी कि मेरे को ये डॉग नहीं रखना है। उससे अच्छा आप पहले सोच के कंसल्टिंग करके एक दो बार आओ, चेक करो, देखो कि कैसा है, उसके बाद डॉग परचेस करो। ये पेट है सर, ये कोई खिलौना नहीं है कि आप टेडी बियर जैसा कि लेके चले गए, पसंद नहीं आया तो वापस दे दिया, ऐसा नहीं है। ये चीज़ आपको 12 साल रखनी है, ये आपका बच्चा ही है और बच्चे की तरह ही रखना है इसको। इसके लिए मैं जो केयर करता हूँ, इसके लिए कपड़े सब कुछ, इसके जूते, परफ्यूम सब हम इस्तेमाल करो। इसका ये परफ्यूम है, ठीक है, ये परफ्यूम की कीमत आप देखो 1200 समथिंग का कुछ है, 1225 का है। ये रहा, ये रहा, ये रही कीमत, ये रही, ठीक है। तो डॉग लोग बाग आते हैं मेरे को 7,000 में डॉग दे दो, 10,000 में डॉग दे दो, देने में दिक्कत नहीं है सर। मैं ऐसा बंदा हूँ, आपको अगर मेरे को आपसे प्यार हो गया तो मैं आपको ऐसे ही दिल से भी दे दूँगा, बट आप उसको संभाल पाओगे? आपकी जो नीड है, ये लेने के बाद जो चीज़ है वो बड़ी है, इसको संभालना बड़ी बात है, लेना बड़ी बात नहीं है। लेने में तो जिसके पास पैसा है वो आके तुरंत लेके चला जाएगा, बट लेने के बाद उसको संभालना वो बड़ी टास्क वाला काम है। तो आप पहले कोई भी ब्रीड में कंफ्यूजन है, कुछ भी है, आप मेरे स्टाफ को पूछो, मेरे को कंसल्टिंग करो। कंसल्टिंग करने के बाद हम लोग आपको डॉग प्रीफर करेंगे।
तो उन्नत भाई का सिंपल लॉजिक है, जैसी जैसी क्वालिटी वैसा दाम, ठीक है। हम इकोनॉमी फ्लाइट में जाते हैं तो उसकी टिकट अलग होती है और प्रीमियम सीट खरीदते हैं तो उसकी टिकट अलग होती है। तो इस तरीके से देखिए ये प्रीमियम क्वालिटी है, ठीक है।
आपको वीडियोस में पता नहीं चलेगा।
ये
देखो ये गोल्डन रिट्रीवर है, ये गोल्डन रिट्रीवर है, और बेटा एक और गोल्डन निकालना,
ये कितने दिन का होगा वो उन्नत भाई?
आप ये वाला करीब 55 डेज के आसपास का पपी है।
ये वाला 55 दिन का है।
हाँ, और ये 45-43 डेज के आसपास का है।
और वो अच्छा, इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी है।
हाँ, ये बच्चा देखो और ये बच्चा देखो, फिर क्वालिटी का डिफरेंस आपको खुद को पता चलेगा कि क्या क्वालिटी रहती है।
ठीक है, इसके कोट में भी क्वालिटी में डिफरेंस है, बोन में भी डिफरेंस है,
हाँ, 100% डिफरेंस है, 100% डिफरेंस है। आप बोन साइज देखो, आप बोन साइज देखो और ये बोन साइज देखो।
बोन्स ओके।
लोग बाग को फोटो में बोलते हैं और हम लोग प्राइस बताते तो बोलते हैं नहीं आपने तो वीडियो में 10,000 वाला कुछ बोला था।
ठीक है ठीक है
और फिर मेरे पास ये चीज़ रहती है तो मैं बोलता हूँ ये 25 का है, 30 का है, तो बोलते हैं कि नहीं तुमने तो 10 बोला था।
ठीक है।
तो पर सर जो क्वालिटी रहती है, आपको कैसा बच्चा चाहिए, सिर्फ डॉग, आपका बजट उस हिसाब से रेट रहता है।
आपका बजट कितना है उस हिसाब से रेट रहता है। ठीक है, पर बेस्ट रेट रहेगा अपने यहाँ,
हाँ हाँ, बेस्ट रेट रहेगा, उसकी टेंशन नहीं।
क्वालिटी वाले में भी बेस्ट रेट रहेगा।
हाँ हाँ
और अगर आपको नॉर्मल चीज़ चाहिए, सिंपल चीज़ चाहिए, पेट चाहिए, तो उसका भी रेट बेस्ट रहेगा अपने यहाँ।
हाँ हाँ, बेस्ट है।
बता सकते हैं कि दोस्तों इनका प्राइस भी फ्लक्चुएशन होता है, क्योंकि कभी ब्रीड हुई कभी ब्रीड नहीं हुई। ठीक है, तो स्टॉक के ऊपर भी अवेलेबिलिटी होती है, प्लस साल ब साल बदल जाता है प्राइस और लोगों को पता नहीं चलता है, लोग समझ नहीं पाते हैं। वो 3 साल पुराना वीडियो देख के आज भी प्राइस पूछते हैं कि भाई वो प्राइस तो 3, अरे भाई वीडियो का डेट तो देखो, 3 साल पहले क्या था आज क्या है, महंगाई बढ़ गई, इनका खाना महंगा हो गया, वैक्सीनेशन महंगा हो गया, तो फिर ऑटोमेटिकली डॉग का प्राइस बढ़ेगा। कोई चीज़ सस्ती होने वाली नहीं है, हर चीज़ का प्राइस बढ़ता है और बढ़ता ही रहेगा। रिवर हमने देख लिए ये, ठीक है, दोनों अलग अलग क्वालिटी में, एक नॉर्मल क्वालिटी आपको दिखाई और एक आपको हमने हैवी बोन में टॉप क्वालिटी दिखाई। ठीक है, मस्त क्वालिटी वाला दिखाया। अब आपको हम दो चाव चाव दिखाते हैं। ठीक है, चाव चाव की ये क्वालिटी कौन सी है, आप क्या कहेंगे उन्नत भाई? बेस्ट क्वालिटी है, बेस्ट क्वालिटी।
इसका पंच फेस है, हेड बाहर निकला हुआ है, आईज देखो और पंजे देखो।
पर उन्नत भाई एक तो बताइए, ये जो चाव चाव है वो कितने हजार से ऊपर का आता होगा मिनिमम? उससे तो सस्ता नहीं आता होगा,
ये हाँ, ये करीब 25 के आसपास से स्टार्ट होता है। फिर हाँ हाँ 25।
25,000 से ऊपर कहीं पे भी लेने जाओ आप।
फिर इसमें अज्जू भाई इसमें भी क्वालिटी रहती है।
हाँ, मतलब 25,000 का सबसे नॉर्मल लोगे तो 25,000 का आएगा।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें एकदम आता है दूसरा, वो 17-18 का भी आता है, 20 का भी।
पर बिल्कुल क्वालिटी नॉर्मल हो।
हाँ एकदम नॉर्मल। और मेरे को कैसा है कि थोड़ा क्वालिटी वाला काम अच्छा लगता है।
ठीक है, ये देखिए
ये लेब्राडोर है, इसके अंदर भी अलग अलग क्वालिटी के हिसाब से रेट रहता है। और ये अब देखो, इसका मजल देखो, हेड देखो,
वर्ल्ड का सबसे फेमस डॉग है, राइट?
फेमस डॉग है। हाँ हाँ, पाया जाता है और easy to maintain, friendly dog है अजू भाई।
सबसे ज्यादा पाया जाता है। अच्छा।
और आप इसके साथ कोई भी स्ट्रेंजर भी खेलेगा तो ये कुछ नहीं करेगा। देखो लो, आप ही के साथ खेल रहा है, देखो।
हमने पुराने वीडियो में दोस्तों सेमोइड भी आपको दिखाया है, एक से बढ़कर एक ब्रीड दिखाई।
हाँ,
अभी जो अवेलेबल है वो मैं आपको सारे ब्रीड दिखाऊंगा। तो अब नेक्स्ट ब्रीड जो आपको दिखाते हैं हम लेब्राडोर के बाद जर्मन शेफर्ड।
जर्मन शेफर्ड,
चलिए।
देखो जर्मन शेफर्ड है, ये थोड़ा मीडियम बच्चा है तो इसका भी प्राइस थोड़ा लो रहेगा। और ये देखो आप एक्टिव देखो, जर्मन शेफर्ड देखो।
मैं आपको जितनी भी ब्रीड बता रहा हूँ ना, हम हर ब्रीड के ऊपर उन्नत भाई के साथ डिटेल वीडियो बना चुके हैं। जर्मन शेफर्ड किनको लेना चाहिए, लेब्राडोर किनको लेना चाहिए, हमने पूरी गुली गुली पेट शॉप की जो आप इस शर्ट पे देख रहे हैं इनकी पूरी हमने वेब सीरीज़ बनाकर रखी है। मतलब आप कह सकते हैं पूरी एक सीरीज़ बनाई है जिसमें हर डॉग के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी, किसको वो डॉग लेना चाहिए, किसको नहीं लेना चाहिए। और बहुत जल्द आज ही हम आप लोगों के लिए वीडियो बनाएंगे कि पपी ले जाते हैं तो आपको शुरुआत के 2 महीने, 4 महीने, 6 महीने क्या ख्याल रखना है, कैसे ख्याल रखना है, वो भी बातें मैं उन्नत भाई से कर लूँगा, ताकि आप पपी गुली गुली से ले या कहीं और से ले, आपको कोई दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। ठीक है, तो ये जर्मन शेफर्ड है। जर्मन शेफर्ड एक दोस्तों बता दूं आपको overview, medium to large dog है और ये उन लोगों के लिए है कि जो थोड़ा सा गार्ड डॉग पसंद करते हैं। ये फ्रेंडली भी रहेगा लेकिन ये आपके घर को गार्ड भी करेगा। ठीक है, जैसे सिज्जू वगैरह वो गार्ड नहीं कर पाएंगे, छोटे छोटे स्मॉल पपीज़ होते हैं वो गार्ड नहीं कर पाएंगे, लेकिन ये आगे जाके आपको गार्ड भी करेगा। वैसे ही हमने आगे डोबरमैन देखा, ठीक है, डोबरमैन भी बहुत अच्छा गार्ड डॉग है, बहुत अच्छा इंटेलिजेंट डॉग है, वो भी आप देख सकते हैं अगर गार्डिंग के लिए करना है। और अभी आप देख रहे थे कि किस तरीके से पपीज़ के साथ ये एक दूसरे से खेल रहे थे, मतलब सोशलाइज बचपन से करवाएंगे तो एक दूसरे पे हमला नहीं करेंगे, लेकिन बाहरी लोगों पे ये उसको सावधान रखेंगे, रोकेंगे। ठीक है, उसको गार्ड करना कहते हैं। ब्रीड अगर आप लेते हैं ना तो आपके लिए बहुत एक अच्छी बात है कि जैसे आप देख रहे हैं कि इसके अंदर सिज्जू एक टॉय ब्रीड में आता है, तो इसके लिए अब बहुत एक अच्छी चीज़ देखने को मिलती है कि अब आपके पपीज़ हैं या आपकी किटन्स हैं जो बड़े नहीं होते हैं, मतलब कि जो डॉग बड़े नहीं होते हैं उनके लिए ये बहुत खूबसूरत बैग निकाला है कंपनीज ने। तो इसके बारे में बताएंगे और सिज्जू के बारे में भी बात करेंगे। जी उन्नत भाई।
हाँ अजू भाई, ये ट्रांसपोर्टेशन के लिए अभी बेस्ट ऑफ यूज़ हो रहा है बैग, बहुत रनिंग में है अभी, क्योंकि बच्चा भी एकदम सेफली चला जाता है और अपने को वो टोकरी लेने की हाथ में ज़रूरत भी नहीं पड़ती, बैकपैक के तरह पीछे आ जाता है।
ओके,
और इसके अंदर वाटर बॉटल वो सब आप रख सकते हो।
पीछे आ जाता है। ओके ओके, तो उन्नत भाई अब ये डॉग के बारे में बताइए, कौन सा डॉग है, इसको निकालिए थोड़ा सा।
ये हाँ, ये सीटजू है। और निकालना बेटा, नीचे रख के निकाल आराम से, बच्चा गिरे ना। अभी ये डिलीवरी के लिए जा ही रहा था, ये बुक हो गया है।
हम्म हम्म
रानी में एक है मैडम जी, उन्होंने ले लिया है ये बच्चा।
हम्म
17 तारीख को इसकी डिलीवरी है।
अच्छा, 17 तारीख को इसकी डिलीवरी है।
हाँ, 17 तारीख को इसकी डिलीवरी है।
दोस्तों अब इसको ले जाने के बाद क्या खिलाना क्या पिलाना वो हम आगे आने वाले दिनों में आपको बताएंगे, ठीक है
हाँ हाँ, पूरा एक विस्तार से बताएंगे लोगों को कि कैसे क्या करना है।
जी।
डॉग लेना ओनली बड़ी बात नहीं है, संभालना बड़ी बात है।
उसको संभालना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। दोस्तों आप डॉग लेने जा रहे हैं मतलब आप एक जिम्मेदारी लेने जा रहे हैं, ये समझ लीजिए।
हाँ,
अगर आप नहीं वो झेल सकते तो मत लीजिए डॉग।
तो मत ले जाइए।
हम नहीं कहते कि हमारा डॉग बिकना चाहिए, क्योंकि आप फिर परेशान होंगे, आप इसकी ध्यान नहीं रखेंगे, इसको बीमारी होगी या फिर आप वापस दे जाएंगे तो आपको भी तकलीफ होगी और ये नन्ही जान को भी तकलीफ होगी।
हाँ हाँ। हम्म।
लोगों को ये बहुत सारे पपीज़ देखकर मज़ा आया होगा। एक छोटा सा एपिसोड हमने बनाया है अंगोरा रेबिट्स के ऊपर भी, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके देखिए, मज़ा आ जाएगा। अंगोरा रेबिट जो मैंने आपको पहले एंटर होके दिखाए तो वो देख लीजिएगा, प्राइस के साथ वीडियो है अंगोरा रेबिट्स का प्राइस, और गुली गुली पेट्स को आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ एपिसोड पसंद आएगा। पसंद आया चैनल सब्सक्राइब लाइक शेयर करिए। मिलते हैं अगले से एक्साइटिंग एपिसोड में, तब तक के लिए लेते हैं एक प्यारा सा छोटा सा नन्हा सा ब्रेक।